नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चले जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। G20 शिखर सम्मेलन में यूपीआई की धूम देखने को मिल सकती है। सम्मेलन में भाग लेने के लिए तकरीबन 1000 विदेशी मेहमानों के आने का अनुमान है। सभी को यूपीआई से अवगत कराने के लिए सरकार ने एक नायाब योजना बनाई है। सभी मेहमानों को एक हजार रुपए यूपीआई के माध्यम से ट्रांसफर किए जाएंगे, जिसका इस्तेमाल उन्हें सम्मेलन स्थल पर लगे छोटे छोटे स्टॉल से खरीदारी करने में करनी होगी। सरकार सभी मेहमानों के लिए दस लाख रुपए का प्रतिबंध किया है और सभी मेहमानों के लिए यूपीआई वॉलेट भी बनाया गया है। तमिलनाडु के कांग्रेस नेता मोहन कुमार मंगलम ने कांग्रेस अध्यक्ष और दलित नेता मल्लिकार्जुन खड़गे को G20 के डिनर की गेस्ट लिस्ट में बाहर किए जाने के बाद मोदी सरकार पर हमला बोला है। कुमार मंगलम ने दावा किया है कि प्रधानमंत्री मोदी महर्षि मनु की विरासत को कायम रख रहे हैं, जिन्हें मनुस्मृति की रचना करने का श्रेय दिया जाता है। हालांकि जाति आधारित भेदभाव को बढ़ावा देने के लिए कई विद्वानों द्वारा इसकी आलोचना की गई है। कुमार मंगलम ने अतीत के कई उदाहरणों का उल्लेख करते हुए कहा कि जहां पिछड़े वर्गों के नेताओं को महत्वपूर्ण कार्यक्रमों में आमंत्रित नहीं किया गया था। भारत में G20 शिखर सम्मेलन को लेकर दुनिया भर के 20 से भी ज्यादा वैश्विक नेता नई दिल्ली पहुंच चुके हैं। आज से यानी शनिवार 9 सितंबर से 10 सितंबर तक भारत मंडपम में होने वाले G20 शिखर सम्मेलन में सभी देशों के राष्ट्र प्रमुख वैश्विक मुद्दों पर चर्चा करनी शुरू कर दी गई है। G20 शिखर सम्मेलन 2023 में ऐसा पहली बार हो रहा है कि भारत विश्व नेताओं के इतने शक्तिशाली समूह की मेजबानी कर रहा है, जिसमें अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक और फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन सहित कई पावरफुल नेता इस वक्त दिल्ली में हैं। तेलुगु देशम पार्टी के अध्यक्ष और आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू को गिरफ्तार कर लिया गया है। एन चंद्रबाबू नायडू को शनिवार सुबह नंदयाल से गिरफ्तार किया गया है। चंद्रबाबू नायडू को 350 करोड़ रुपए के कौशल विकास घोटाले में एपीसीआईडी ने गिरफ्तार किया है। आपराधिक जांच विभाग ने चंद्रबाबू नायडू के लिए गिरफ्तारी वारंट जारी किया था। मामले में एफआईआर 2021 में दर्ज की गई थी। चंद्रबाबू नायडू को गिरफ्तारी वारंट दंड प्रक्रिया संहिता की धारा पचास एक दो के तहत जारी किया गया है। भारत G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है। सम्मेलन से एक दिन पहले यूरोपियन यूनियन ने कहा कि वह नेताओं की घोषणा में यूक्रेन संघर्ष पर आम सहमति बनाने के भारत के प्रयासों का समर्थन करता है। वहीं ईयू के अध्यक्ष चार्ल्स मिशेल ने कहा कि संघ रूस की आक्रामक नीतियों से खुद को बचाने के लिए यूक्रेन को पुरजोर समर्थन करता है और आगे भी इसे जारी रखेगा। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के अनुसार इस वित्तीय वर्ष के अप्रैल जून तिमाही में भारत की साल दर साल जीडीपी वृद्धि सात दशमलव आठ फीसदी रही। हालांकि कई विशेषज्ञों ने बढ़ती असमानता, नौकरियों की कमी और विनिर्माण नौकरियों में गिरावट जैसे मुद्दों को रेखांकित करते हुए भारत के सकल घरेलू उत्पाद के आंकड़ों में विसंगति की ओर इशारा किया है, जो देश के आर्थिक विकास की सकारात्मक छवि प्रस्तुत करते हैं। कांग्रेस नेता सांसद Rahul gandhi, जो इस समय यूरोप की यात्रा पर हैं, ने शुक्रवार को यहां कहा कि अनुच्छेद 370 पर पार्टी का रुख स्पष्ट है और वह यह भी सुनिश्चित करना चाहती है कि देश में हर आवाज सुनी जाए, लोगों को स्वतंत्र रूप से खुद को अभिव्यक्त करने की अनुमति हो। बेल्जियम की राजधानी में प्रेस क्लब में एक संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए Rahul gandhi ने कहा, अनुच्छेद 370 पर हमारी स्थिति बहुत स्पष्ट है। यह सीडब्ल्यूसी में पारित एक प्रस्ताव है। हम यह सुनिश्चित करने के लिए पक्ष में है कि हमारे देश में हर एक व्यक्ति को अपनी आवाज मिले, खुद को अभिव्यक्त करने की अनुमति हो।
घोसी उपचुनाव में सपा ने जीत का परचम लहराते हुए जीत दर्ज कर ली है। बीजेपी उम्मीदवार दारा सिंह को साठ हजार वोटों से हरा दिया गया। सपा ने यहां से सुधाकर सिंह को चुनाव लड़ने का मौका दिया था और जिस तरह से प्रचार किया गया उसका नतीजों में साफ दिख रहा है। बीजेपी की सिर्फ हार नहीं हुई बल्कि जिस अंतर से पराजय मिली है इसके बड़े सियासी मायने निकाले जा रहे हैं। अब चुनावी मौसम में बीजेपी के लिए एक बड़ी हार है। ज्यादा चिंताजनक इसलिए भी है क्योंकि मिशन लोकसभा चुनाव में अस्सी सीटें जीतने का रखा हुआ है। G20 समिट को लेकर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 9 सितंबर को डिनर आयोजित किया है। इसमें रात्रि भोज में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को आमंत्रित नहीं किया गया है। इसको लेकर जब यूरोप में कांग्रेस नेता Rahul gandhi से शुक्रवार को ब्रुसेल्स में सवाल किया गया तो उन्होंने कहा, उन्होंने विपक्ष के नेता को आमंत्रित नहीं करने का फैसला किया है। यह आपको बताता है कि वे भारत की साठ प्रतिशत आबादी के नेता को महत्व नहीं देते हैं। यह कुछ ऐसा है जिसके बारे में लोगों को सोचना चाहिए कि उन्हें ऐसा करने की आवश्यकता क्यों महसूस होती है। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि चिप मैन्युफैक्चरिंग के क्षेत्र में हम बहुत जल्द आत्मनिर्भर देशों में शामिल होने वाले हैं। अश्विनी वैष्णव का कहना है कि चिप इंडस्ट्री दुनिया भर में तेजी से आगे बढ़ रही है। आज की तारीख में आज की तारीख में दुनिया भर में 650 बिलियन डॉलर की इंडस्ट्री है। आने वाले छह साल में यह दोगुना होने वाला है। इससे समझा जा सकता है कि भविष्य में इसकी कितनी तेजी से विकास होने जा रही है। इस क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए भारत के लिए यह सही समय है। आज की तारीख में भारत का पूरा विश्व बहुत भरोसा करता है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की ज्ञानवापी मामले में सर्वे और उसकी रिपोर्ट तैयार करने के लिए जो समय सीमा बढ़ाए जाने वाली अर्जी अदालत में पेश की गई थी उसे अदालत ने मंजूर कर ली है। इसके लिए उन्होंने जिला अदालत से आठ सप्ताह यानी छप्पन दिन का अतिरिक्त समय मांगा था। इस मामले में जिला जज डॉक्टर अजय कृष्णा विश्वेश की अदालत ने आठ सप्ताह यानी छप्पन दिन अतिरिक्त समय देने का आदेश दिया है। हालांकि गुरुवार को जब एएसआई की टीम सर्वे करने पहुंची थी तो मस्जिद कमेटी ने इसका विरोध किया था, जिस कारण ज्ञानवापी परिसर का सर्वे शुरू नहीं हो सका था। कक्षा एक से पाँच तक की शिक्षक भर्ती में बीएड डिग्री धारियों को शामिल करने की राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद की 28 जून 2018 की अधिसूचना पिछले महीने 11 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट से खारिज होने के बाद नए सिरे से कानूनी लड़ाई शुरू हो गई है। एनसीटीई की अधिसूचना के अनुसार पर उत्तर प्रदेश के परिषदीय स्कूलों में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती के तहत चयनित बीएड डिग्रीधारियों को बाहर करने की मांग को लेकर शिक्षा मंत्रियों ने सर्वोच्च न्यायालय में 304 पेज की याचिका दायर की है। राज्य में डेंगू के बढ़ते मामलों को लेकर स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रत्यय अमृत ने सभी मेडिकल कॉलेज अस्पताल में उपलब्ध सुविधाओं की समीक्षा की। उन्होंने स्वास्थ्य विभाग के सभी वरीय पदाधिकारियों को सभी सरकारी मेडिकल कॉलेजों का शुक्रवार का निरीक्षण कराया। राज्य के इकतीस जिलों में डेंगू का डंक पहुंच चुका है। निरीक्षण के बाद सभी मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में डेंगू के इलाज की व्यवस्था की समीक्षा की। पटना से भेजे गए अधिकारियों ने अपर मुख्य सचिव को बताया कि मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में दवा, बेड, मच्छरदानी, फॉगिंग और इलाज की व्यवस्था पर्याप्त है। साउथ के फिल्म इंडस्ट्री के प्रोड्यूसर रविंदर चंद्रशेखरन को लेकर एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। रविंदर चंद्रशेखरन ने एक बिजनेसमैन के साथ करोड़ों रुपए की धोखाधड़ी की है। उन्हें अरेस्ट कर लिया गया है। मामले की जांच चल रही है। सेंट्रल क्राइम ब्रांच की एंट्रस्टमेंट डॉक्यूमेंट फ्रॉड विंग एक ने गुरुवार को एक बिजनेसमैन के साथ पंद्रह दशमलव तीन करोड़ रुपए का फ्रॉड करने के आरोप में रविंदर चंद्रशेखरन को अरेस्ट कर लिया है। फिलहाल मामले की जांच चल रही है और रविंदर को जुडिशियल कस्टडी में भेज दिया गया है। नए शोध से यह पता चलता है कि युवाओं में कैंसर के बढ़ते मामले एक समस्या बन गए हैं जो चिंताजनक है। अध्ययन में पाया गया है कि पिछले तीन दशकों में वैश्विक स्तर पर कैंसर से पीड़ित 50 वर्ष से कम उम्र के लोगों की संख्या में लगभग 80 प्रतिशत बढ़ी है। चिंता की बात यह भी है कि युवाओं में कैंसर के कई प्रकार सामने आ रहे हैं। इस नवीनतम अध्ययन और पिछले शोध से पता चलता है कि कैंसर के जिन प्रकारों को माना जाता था कि वे वृद्धावस्था में वर्ग समूह में ही होते हैं, उनमें भी युवा अब तेजी से पीड़ित हो रहे हैं। इनमें आंत का कैंसर, पेट का कैंसर, स्तन कैंसर, गर्भ या कैंसर और अग्नाशय कैंसर शामिल है। त्रिपुरा की दो विधानसभा सीटों पर भाजपा ने जीत दर्ज की है। इस जीत के बाद भाजपा के पार्टी प्रवक्ता संबित पात्रा ने विपक्षी इंडिया गठबंधन पर जमकर हमला बोला है। पात्रा ने अपनी प्रतिक्रिया ट्विटर पर दी है। उन्होंने लिखा है कि त्रिपुरा उपचुनाव में घमंडिया गठबंधन का न सिर्फ घमंड टूटा है बल्कि यह उनकी करारी हार है। जनता ने इनके गठबंधन को ठगबंधन साबित कर दिया है। बॉक्सनगर और धनपुर दोनों सीटें अल्पसंख्यक बहुल्य और घमंडिया गठबंधन का संयुक्त प्रत्याशी लड़ने के बाद भी भाजपा की यह जीत प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के सशक्त और सर्वमान्य नेतृत्व तथा उनका सबका साथ सबका विकास के मूल मंत्र का चरितार्थ करता है। एम्स प्रबंधन के एक अनुमान के मुताबिक एम्स की इमरजेंसी में ही रोजाना करीब 400 गंभीर मरीज इलाज के लिए पहुंचते हैं। इसके हिसाब से हर तीन मिनट पर एक मरीज भर्ती होने के लिए आता है, जबकि आईपीडी में भर्ती मरीजों में से करीब 250 मरीजों की ही रोजाना छुट्टी होती है। इस लिहाज से करीब 150 मरीज को एम्स में इलाज के लिए जूझना पड़ता है। अस्पताल में बढ़ती मरीजों की संख्या और बेड मिलने में हो रही परेशानी को देखते हुए अब एम्स प्रबंधन ने मेडिकल और सर्जिकल वयस्क इमरजेंसी सर्विसेज को व्यवस्थित करने का फैसला लिया है। भारत में G20 शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए यूनाइटेड किंगडम के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक दिल्ली पहुंच गए हैं। बतौर ब्रिटिश पीएम यह उनका भारत का पहला दौरा है। ऋषि सुनक अपनी पत्नी अक्षता नारायण मूर्ति के साथ आए हैं। ऋषि सुनक ने दिल्ली पहुंचने से पहले एक्स पर लिखा था कि वो बहुत ही क्लियर फोकस के साथ G20 शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए आ रहे हैं। उन्होंने खुद को भारत का दामाद कहे जाने पर भी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा कि यह यात्रा स्पष्ट रूप से मेरे लिए खास है। मैंने कहीं देखा कि मुझे भारत का दामाद कहा जा रहा है। मुझे उम्मीद है कि यह स्नेहपूर्वक कहा गया होगा। भारत की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने अमेरिका की वित्त मंत्री जेनेट येलेन के साथ बैठक की। उन्होंने उन महत्वपूर्ण चीजों के बारे में बात की जिन पर G20 देशों का समूह ध्यान केंद्रित करेगा। यह बैठक कल से शुरू हो रहे G20 शिखर सम्मेलन में ठीक पहले हुई। वित्त मंत्रालय ने सोशल मीडिया मंच एक्स पर इस बैठक की जानकारी देते हुए कहा, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने अमेरिका के वित्त मंत्री जेनेट येलेन के साथ वैश्विक आर्थिक एवं वित्तीय मुद्दों के बारे में दोनों लोकतंत्रों के बीच G20 के वर्षीय प्राथमिकताओं एवं द्विपक्षीय सहयोग पर चर्चा की है। शाहरुख खान की फिल्म जवान रिलीज हो चुकी है और उसने बॉक्स ऑफिस पर नए रिकॉर्ड स्थापित कर दिए हैं। फिल्म का एक सीन काफी चर्चा का विषय बना हुआ है। शाहरुख की तरफ से लोगों को संदेश दिया गया है कि उन्हें जाति धर्म से ऊपर उठकर वोट देना चाहिए। यहाँ तक कहा गया है कि जब पांच साल बाद नेता वोट मांगने आए तो उनसे भी सवाल जवाब करना चाहिए। अब शाहरुख के उस मोनोलॉग पर सियासत शुरू हो गई है। आम आदमी पार्टी ने लिखा कि जो अरविंद केजरीवाल जी सालों से कहते आ रहे हैं वो बात आज जवान फिल्म में एसआरके ने कह डाली।
G20 शिखर सम्मेलन में आए दुनिया भर के नेताओं के लिए आयोजित राजकीय रात्रि भोज में विपक्ष के नेता को आमंत्रित न करने से कांग्रेस पार्टी नाराज है। पार्टी के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व केंद्रीय मंत्री पी चिदम्बरम ने इसे लेकर सख्त प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, मैं कल्पना नहीं कर सकता हूं कि किसी अन्य लोकतांत्रिक देश की सरकार विश्व नेताओं के लिए राजकीय रात्रि भोज में विपक्ष के मान्यता प्राप्त नेता को आमंत्रित नहीं करेगी। ऐसा केवल उन्हीं देशों में हो सकता है जहाँ न तो लोकतंत्र है और न ही विपक्ष। मुझे उम्मीद है कि इंडिया यानी भारत उस स्थिति में नहीं पहुंचा है जहाँ लोकतंत्र और विपक्ष का अस्तित्व खत्म हो जाएगा। G20 शिखर सम्मेलन से पहले भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने रूस यूक्रेन युद्ध में भारत का रुख, G20 की मेजबानी, चीन के साथ सीमा विवाद और चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग के G20 में न आने समेत कई मुद्दों पर खुलकर बात की है। मनमोहन सिंह ने इंडियन एक्सप्रेस को दिए इंटरव्यू में रूस यूक्रेन युद्ध में भारत के रुख का सही ठहराते हुए कहा, रूस यूक्रेन युद्ध के मद्देनजर नई विश्व व्यवस्था को संचालित करने में भारत की महत्वपूर्ण भूमिका है। भारत ने शांति की अपील करते हुए अपनी संप्रभुता और आर्थिक हितों का प्राथमिकता देकर सही काम किया है। G20 समिट से एक दिन पहले कांग्रेस के वरिष्ठ नेता जयराम नरेश ने कहा कि देश में पहला अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आजादी से पहले हुआ था। यह सम्मेलन 23 मार्च से 2 अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच हुआ था। इसे एशियन रिलायंस कॉन्फ्रेंस के तौर पर जाना जाता है। इस पर कई किताबें भी लिखी गई हैं, जिनमें 28 देशों ने हिस्सा लिया था। राम नरेश ने कहा कि सिर्फ विदेशी मंत्री ही इसके महत्व और प्रभाव को समझ सकते हैं, फिर बेशक आज वह इसे सिरे से खारिज कर दे। यह सम्मेलन पुराना किला में एक बड़े पंडल में सार्वजनिक रूप से हुआ था। दिवाली और छठ पर दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और बेंगलुरु जैसे शहरों से बिहार आना मुश्किल भरा होगा। इसकी वजह लंबी दूरी की ट्रेनों में टिकट की बुकिंग की भारी मारामारी है। 10 नवंबर से 18 नवंबर 2023 के बीच पटना आने वाली अधिकतर महत्वपूर्ण ट्रेनों में कंफर्म टिकट तो छोड़िए, वेटिंग टिकट भी नसीब नहीं है। कई ट्रेनों के वेटिंग टिकट का भी कोटा फुल हो गया है। पहली बार ऐसा हुआ है कि अधिकतर ट्रेनों में टिकटों की बुकिंग भी नहीं हो पा रही है। ऐसे में दूसरे राज्यों में काम करने वाले बिहारियों के माथे पर चिंता की लकीरें खिंच गई हैं। उन्हें इस बार त्योहार पर घर आने के लिए काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। आज यानी 9 सितंबर से G20 शिखर सम्मेलन की शुरुआत हो गई है। सोशल मीडिया पर G20 शिखर सम्मेलन की तस्वीरें और वीडियो आनी शुरू हो गई है। इसमें सबसे ज्यादा जिस चीज को लेकर चर्चा हो रही है वह डिजिटल ट्री है। यह डिजिटल एक्सपीरियंस जाने में यह डिजिटल एक्सपीरियंस जोन में मौजूद है। इसे आयोजन स्थल पर हॉल नंबर 4 और 14 में रखा गया है। डिजिटल ट्री को एक पेड़ की तरह डिजाइन किया गया है। इसके चारों तरफ AI app, chatbot, UPI payment के साथ ही डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर देखने को मिल रहे हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने G20 शिखर सम्मेलन के लिए भारत आए G20 देशों के सभी प्रतिनिधि मंडलों के प्रमुखों, अतिथि देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का आर्थिक स्वागत किया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने एक्स पर ट्वीट कर कहा है कि भारत आए मेहमानों का स्वागत करते हुए लिखा कि नई दिल्ली में अठारहवें G20 शिखर सम्मेलन में भाग लेने वाले G20 देशों के सभी प्रतिनिधि मंडलों के प्रमुखों, अतिथि देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का हार्दिक स्वागत है। भारत की G20 प्रेसिडेंसी थीम वसुधैव कुटुंबकम, एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य, टिकाऊ, समावेशी और मानव केंद्रित विकास के लिए एक वैश्विक रोड मैप है। मैं G20 शिखर सम्मेलन के प्रतिभागियों को इस दृष्टिकोण को साकार करने की दिशा में उनके प्रयासों में सफलता की कामना करती हूँ।
रक्षा क्षेत्र में मेक इन इंडिया का विस्तार करते हुए भारत का रक्षा निर्यात अब तक के उच्चतम स्तर पर वित्त वर्ष 2022-23 में 16,000 करोड़ रुपए तक पहुंच गया है। रक्षा मंत्रालय ने शुक्रवार को बताया कि निर्यात में 23 गुना बढ़ोतरी हुई है। इसके साथ ही भारतीय डिजाइन और विकास क्षमताओं की पहुंच पचासी से अधिक देशों तक हो गई है। मंत्रालय ने एक बयान में बताया कि भारतीय स्वदेशी रक्षा उद्योग ने एक मित्र देश को ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइलों, आकाश वायु रक्षा प्रणालियों और तोपखाने बंदूकों सहित प्रमुख रक्षा प्रणालियों की बिक्री के साथ निर्यात बढ़ाने में सफलता हासिल की है। G20 शिखर सम्मेलन के पहले सत्र में पीएम मोदी ने कहा, G20 की कार्यवाही शुरू करने से पहले मैं मोरक्को में भूकंप के कारण जान माल के नुकसान पर अपनी संवेदना व्यक्त करना चाहता हूं। कुछ देर पहले मोरक्को में आए भूकंप से प्रभावित लोगों के प्रति मैं अपनी संवेदना प्रकट करना चाहता हूं। हम प्रार्थना करते हैं कि सभी घायल लोग शीघ्र स्वस्थ हो जाएं। इस कठिन समय में पूरा विश्व समुदाय मोरक्को के साथ है। हम उन्हें हर संभव सहायता पहुंचाने के लिए तैयार है। मैं आप सबकी सहमति से आगे की कार्रवाई शुरू करने से पहले मैं अफ्रीकन यूनियन अध्यक्ष को G20 के स्थायी सदस्य के रूप में अपना स्थान ग्रहण करने के लिए आमंत्रित करता हूँ। भोजपुरी गायक और एक्टर खेसारी लाल यादव को दिल्ली हाईकोर्ट से बड़ा झटका लगा है। दरअसल दिल्ली हाईकोर्ट ने उन पर दो साल के लिए किसी अन्य कंपनियों के लिए गाना गाने पर बैन लगा दिया है, यानी उन्हें अब दो साल तक वह केवल एक ही कंपनी ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन के लिए गा पाएंगे। दरअसल खेसारी लाल यादव ने ग्लोबल म्यूजिक जंक्शन नाम की म्यूजिक कंपनी के साथ एक करार किया था, जिसमें उन्हें तीस महीनों में दो सौ सॉन्ग गाने थे, जिसके एवज में कंपनी ने उन्हें पांच करोड़ रुपए भुगतान करने का वादा किया था, लेकिन भोजपुरी गायक ने तीस महीनों में सिर्फ नवासी गाने ही दिए। बिहार लोक सेवा आयोग ने सहायक अभियोजन पदाधिकारी मुख्य परीक्षा का रिजल्ट शुक्रवार को जारी कर दिया है। इस परीक्षा में कुल एक हजार चार सौ अस्सी उम्मीदवारों को सफल घोषित किया गया। जल्द ही इन्हें इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। वहीं रिजल्ट जारी होने के बाद बीपीएससी के अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने ट्वीट कर एपीओ परीक्षा के सभी सफल उम्मीदवारों को बधाई दी है। इस परीक्षा में शामिल होने वाले उम्मीदवार बीपीएससी की आधिकारिक वेबसाइट B P S C dot B I H dot N I C dot in पर जाकर अपना रिजल्ट देख सकते हैं। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुनू गोलू कुमार, मोहम्मद फहीम, मोहम्मद सकीर हुसैन, दीपक कुमार, राजकिशोर महतो। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है, हमारा देश G20 समिट की मेजबानी कर रहा है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।